हेलो एवरीवन, नमस्कार सभी को। आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Gangakitchenrecipe में। आज हम बना रहे हैं एक नई रेसिपी चूर चूर गोभी। ये रेसिपी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। इसके लिए मैंने दो छोटे गोभी के फूल को धोकर ले लिया है और उसके पीछे के पार्ट को अलग कर लिया है। आप चाहे अगर आप बड़ा डंठल रखना चाहते हो उसका तो आप रख सकते हो, मैंने वो हटा कर लिया है। मैं बर्तन में पानी गर्म करके उसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे और उसमें गोभी को ऐड कर देंगे। गोभी को उसके अंदर ही दो तीन मिनट के लिए डाल कर रखेंगे ताकि उसके अंदर जो छोटे छोटे जर्म्स होते हैं वो बाहर निकल जाए। तो हमें दो तीन मिनट के लिए गोभी को बस गर्म पानी के अंदर छोड़ना है, ज़्यादा पकाना नहीं है। अब फिर उसको हम बाहर निकाल लेंगे। देखिए मैंने एक तरफ से गोभी को पानी के अंदर डिप करके रखा हुआ था। हम गोभी की सब्ज़ी बनाएं तो ये वाला स्टेप हमें ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि इस इससे क्या होता है कि जो छोटे-छोटे जर्म्स होते हैं वो हम नॉर्मल पानी से वॉश करके इसे नहीं निकाल पाते। तो ऐसे ही हम गर्म पानी में डिप करके दो चार मिनट के लिए रख देंगे तो निकल जाएंगे सारे और अच्छे से वॉश हो जाएगी। अब हम गोभी को ठंडी हो गई, उसके ऊपर थोड़ा तेल से ग्रीस कर देते हैं उसे अच्छे से दोनों तरफ से। तो आप चाहे तो इस टाइम इस पर हल्दी भी हल्की हल्की लगा सकते हो, मैं हल्दी नहीं लगा रही। तो अब मैं इस पर क्या है एक जाली रख दूंगी गैस पे। आप नॉर्मल जाली भी रख सकते हो। मेरे पास ये एक माइक्रोवेव मेरा पुराना था, उसकी जाली पड़ी हुई थी, मैं उसी पर गोभी को रख दूंगी। और जैसे हम बैंगन भूनते हैं भरते के लिए, उसी तरह हम गोभी को भी लेंगे अच्छे से पलटते हुए। मैंने गोभी को भून लिया है। अब मैं इसके लिए मसाला बनाऊंगी। मसाले के लिए मैंने क्या करा है कि टमाटर को गोभी वाले पानी में ही डिप करके रख दिया था, जिससे वो सॉफ्ट हो गए हैं। अब मैं प्याज और टमाटर का पेस्ट बना लूँगी। गोभी ठंडी हो गई है तो हमने गोभी को छोटे-छोटे पीसों में कट करके ले लिया है और उसे एक चॉपर मशीन में डालकर चॉप कर लेंगे बारीक, जैसे वो होता ना दलिया, उस टाइप का टेक्सचर हो जाएगा गोभी का। तो मैंने, मेरा इलेक्ट्रिक चॉपर था, आप चाहे तो हैंड चॉपर जो आता है रस्सी वाला उससे भी कर सकते हो ये प्रोसीजर, लेकिन मिक्सी में मत करना। मिक्सी में क्या है बहुत ज़्यादा बारीक पेस्ट बन जाएगा जो कि अच्छा नहीं लगेगा बिल्कुल भी। अब एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में हम तेल डाल लेंगे गरम करने के लिए दो चम्मच। अब मैंने दो चम्मच तेल ले लिया है और उसके अंदर जीरा डाल दूंगी एक चम्मच। अब हम जीरे को अच्छे से ब्राउन होने देंगे और जीरा ब्राउन हो जाएगा तो उसके अंदर हमने जो अदरक लहसुन का पेस्ट बना लिया है उसको हम जीरे के अंदर मिला देंगे और हल्का सा लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक उसको पकाएंगे। जब अदरक लहसुन का पेस्ट हल्का सा ब्राउन होने लगेगा तो हम उसमें जो बारीक चॉप किया हुआ एक प्याज रखा हुआ है हमने, वो ऐड कर देंगे और उसको हल्का सा ब्राउन कर लेंगे। जब वो हल्का सा ब्राउन होने लगेगा तो हमने जो बाकी प्याज का पेस्ट बनाया हुआ है वो प्याज का पेस्ट डाल देंगे हम और उसको डाल के कंटिन्यू चलाएंगे ताकि प्याज हमारी नीचे लगे ना कढ़ाई में। एक बात और, मैं यहाँ पे खड़े मसालों का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। अगर आप थोड़े बहुत डालना चाहते हो तो डाल सकते हो, लेकिन इस वाली रेसिपी में जो है खड़े मसाले अच्छे नहीं लगते, वो मुंह में आते हैं, इसीलिए आप ना डालें तो ही अच्छा होगा। लेकिन अगर आपको अच्छा लगता टेस्ट उसका तो आप डाल सकते हो खड़े मसाले। प्याज ब्राउन हो गई है। अब इसके अंदर जो टमाटर का पेस्ट बनाकर रखा हुआ है हमने वो मिला देंगे। टमाटर के पेस्ट को मिलाकर कंटिन्यू चलाएंगे थोड़ी देर के लिए हम उसे। आप अगर अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं लेना चाहते हो तो पेस्ट की जगह आप उसको काट कर भी डाल सकते हो। तो अब देखिए टमाटर पक चुके हैं प्याज के साथ, तो मैं इसमें मसाले ऐड कर दूंगी। मसालों में मैं एक चम्मच नमक डालूंगी और आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच नॉर्मल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च भी इसमें मिला दूंगी और एक चम्मच भर के धनिया पाउडर मैं इसमें ऐड कर दूंगी। हरे मिर्च को मैंने बारीक काट के रखा हुआ था वो भी इसमें मिला दूंगी। और एक छोटा सा ट्विस्ट है इसके अंदर, जो कि मैगी का मसाला। अब हम इसके अंदर मैगी का मसाला डालेंगे, जो कि ये एक बहुत अच्छा इसमें स्वाद देगा, अपना टेस्ट देगा। मसालों को हम अच्छे से पका लेंगे और मसालों ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। तो अब हम इसके अंदर थोड़े से मटर ऐड कर देंगे। ये मटर मैंने सफल के लिए हैं, आप चाहे तो नॉर्मल भी मटर ले सकते हो ताज़ा। अब हम मटर को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चलाते हुए, और फिर इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल देंगे, क्योंकि अगर हम पानी नहीं डालेंगे तो मटर जल जाएंगे ग्रेवी के साथ। तो इसीलिए हम ग्रेवी में हल्का सा पानी डाल देंगे ताकि इसमें थोड़ी सी लिक्विड बना रहे और हम कढ़ाई को कवर कर देंगे। आप अगर मटर नहीं डालना चाहते हो तो मटर को स्किप कर सकते हो और डायरेक्ट गोभी डाल सकते हो। तो अभी मैंने इसको थोड़ा सा पानी डालकर पकने के लिए रख दिया है। आप चाहे तो पानी नहीं डालना, अगर आपको थिक ग्रेवी चाहिए तो आप उसमें पानी मत ऐड करना, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड किया है। देख सकते हो मसाले ने ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया है। इस स्टेज पर हम इसमें पिसी हुई गोभी को मिला देंगे। देखो इसकी थिकनेस अच्छी है, गोभी मिलाने के बाद इसमें और थिकनेस आएगी। तो हम जो है थोड़ा सा लिक्विड ही रखेंगे, ज़्यादा थिक नहीं रखेंगे ग्रेवी को। आप इस सब्जी को ऐसे भी बना सकते हो कि नॉर्मल जैसे गोभी को हम गर्म करके पानी में ले लेंगे और उसको घिया कस में उसको कस के अच्छे तरह से घिस के और उसका पेस्ट बना लेंगे और उसके बाद डायरेक्ट जैसे मैंने अभी इसको रोस्ट करके लिया है, आप डायरेक्ट भी डाल सकते हो कच्ची उसके। लेकिन ए, इसको स्मोकी फ्लेवर लाने के लिए आपको ऐसे करना होगा कि एक कोयला रखकर कटोरी में। क्या करना है कि कोयले के ऊपर थोड़ा सा दो चार बूंद देसी घी टपका देना। उससे क्या है, उसका स्मोकी फ्लेवर जब कढ़ाई को कवर करोगे तो सब्जी के अंदर अच्छे से आ जाएगा। मैंने ये स्टेप इसलिए नहीं किया क्योंकि मैंने गैस के ऊपर गोभी को रोस्ट कर लिया था, तो इसमें ऑलरेडी स्मोकी फ्लेवर आ चुका है। मुझे लिक्विड ग्रेवी चाहिए थी, इसीलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। आपको अगर थिक ग्रेवी चाहिए तो आप इस स्टेप को स्किप कर देना। क्या करेंगे कि कवर करके दो चार मिनट के लिए गोभी को मटर के साथ और मसालों के साथ अच्छे से पकने देंगे। बीच बीच में गोभी को ढक्कन हटाकर चलाते रहेंगे ताकि गोभी तले से ना लगे। और तीन चार मिनट हो गए हैं तो ढक्कन हटाकर हम चेक कर लेते हैं गोभी पक गई है क्या। मेरी रेसिपी बनकर तैयार है गोभी की, चूर चूर वाली गोभी। आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई करना। अगर आपको अच्छा लगे तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। नॉर्मल गोभी की जो हम कस के बनाते हैं उसकी बजाय अगर आप इस वाली को ट्राई करोगे ना तो आपको एक अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर मिलेगा और बहुत ही टेस्टी सब्जी है आपकी बनकर तैयार होगी। अब मैं इसके अंदर गरम मसाला डाल दूँगी और थोड़ी सी मैं रोस्ट की हुई कसूरी मेथी भी इसमें ऐड कर दूँगी। अब आप देख सकते हो गोभी का कलर और उसकी कंसिस्टेंसी इतनी अच्छी है और उसको आप एक बार बनाकर खाकर देखना, आपको ये बहुत ही अच्छी टेस्टी स्वादिष्ट सब्ज़ी लगेगी। अब हम इसे एक बर्तन में डाल लेंगे और अब चूर चूर गोभी बनकर तैयार है। आप टेस्ट कीजिए, मैं भी टेस्ट कर रही हूँ। आप बनाकर एक बार ट्राई करना, खाकर मुझे बताना कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना दोस्तों। और मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।